आइए देखते हैं types of human activities कितने होते हैं। फर्स्ट होता है economic activities and second is non economic activities. जो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है इसमें क्या होता है कि ह्यूमन अपनी एक्टिविटीज़ करता है for to earn money and satisfy human wants. इंसान क्या करेगा इसमें मनी को अर्न करता है और इसमें मनी को अर्न करने के बाद अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करता है। फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट है, उसे चैप्टर समझना था, उसे ट्यूशन चाहिए था, तो एक टीचर ने उसको पढ़ाया और उसमें उसको समझ में आया तो उसने उसको फ़ीस दी, तो ये क्या हो जाएगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ आ जाएगा। वहीं अगर हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की बात करें, इसमें वो एक्टिविटीज़ इंक्लूड होगी जिसमें नीड्स तो सेटिस्फाई होगी आपकी social, religious, cultural, but without earn money, बिना मनी के। इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, नॉन कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ भी कहते हैं। जैसे अगर कोई टीचर यहाँ पर स्टूडेंट को फ्री में पढ़ाता है बिना पैसे लिए, तो उसको क्या बोलेंगे, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बोलेंगे। तो उसमें मनी से रिलेटेड होता है, इसमें नॉन मनी से रिलेटेड एक्टिविटीज़ होती है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। Thank you.